आप आश्वस्त रहिए, आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकन्ना है।
वो एक अकेला चल पड़ा, मैं उसकी ही कतार हूँ, हाँ, मैं भी चौकीदार हूँ।
संविधान सभा के अंदर बहस हुई, बहस के बाद आर्टिकल 14 आया और 14 में कहा गया कि देश का हर नागरिक बराबर है, सबके अधिकार बराबर हैं, कोई ऊंच नीच नहीं है, कोई मजहब के नाम पे नहीं है, जाति के नाम पे नहीं है, इलाके के नाम पे नहीं है। यह हुआ और धारा 14 आपके संविधान में जोड़ी गई। लेकिन उसी वक्त मौलाना आजाद, जिसका असली नाम मौलाना आजाद नहीं है, जिस झूठे ने अपना नाम बदल रखा था क्योंकि उसकी पहचान कुछ और थी, वो छुपी रहती है। मुझे कभी-कभी अफसोस होता है कि एक महिला, नई रोशनी, नए ख्यालों की एक महिला BHARAT की शिक्षा मंत्री बनी। हम इतने डरपोक और कायर समाज के लोग हैं, उस महिला के पीछे पड़ गए, मीडिया पीछे पड़ गया कि अरे ये तो मैकडोनल्ड के अंदर पोछा लगाती थी, ये तो पढ़ी लिखी नहीं है, इसे शिक्षा मंत्री कैसे बना दिया, जबकि वो ग्रेजुएट है। और अगर आप मुझसे पूछें, न मैं उस महिला से मेरी कोई निजी जान पहचान है, लेकिन हमको किसी के अच्छे कामों को उसके पीठ पीछे तारीफ करने में संकोच क्यों होता है भाई? जितने टेन्योर तक वो रही, बेहतरीन काम किया शिक्षा मंत्रालय में, बेहतरीन काम किया। लेकिन आपने जिस 2015-16 की शिक्षा मंत्री की डिग्री के बारे में इंक्वायरी की, कभी देश के पहले शिक्षा मंत्री की पैदाइश कहां थी, कहां जन्म हुआ था, पूरा नाम क्या था, कहां पढ़ा था, इसकी चिंता नहीं की, क्योंकि रेडीमेड बना हमने खा लिया। जो शख्स BHARAT में पैदा नहीं हुआ 1888 में, जो BHARAT के अंदर गज़वा हिंद का हिस्सा था, जो खिलाफत मूवमेंट का हिस्सा था, उसकी शार्पनेस से आप पता नहीं कर पाए और वो अपना काम करके चला गया, इसलिए किसी ने उसका नाम नहीं पूछा उसका पूरा नाम क्या है जो डॉक्यूमेंट में लिखा है। आजकल नाम की चर्चा बहुत होती है कि नाम छुपा लिया, नाम बताया नहीं, पूरा नहीं बताया। उसका पूरा नाम उसकी अपनी किताब में लिखा हुआ है। उसका पूरा नाम है मौलाना सैयद अब्दुल कलाम गुलाम मुइनुद्दीन अल हुसैन अहमद आजाद। इंची टेप से नापिए, उसका असली नाम यह था, लेकिन उसकी बैकग्राउंड ना पता चले इसलिए मौलाना आजाद, मौलाना आजाद, मौलाना आजाद। वो आदमी किसी स्कूल में नहीं गया, किसी ने नहीं पूछा इस देश में कि BHARAT के शिक्षा मंत्री की पहले की क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन थी कि जब BHARAT आजाद हुआ, आजादी मिली, तो उस वक्त एक बेवकूफ आदमी को, एक जाहिल आदमी को, जो जिन्ना के बचे हुए एजेंडे को BHARAT में पूरा कर रहा था, कोई विजनरी नहीं मिला। उस आदमी ने, रफी अहमद किदवई ने और तमाम मुसलमान लीडरों ने आर्टिकल 14 के बाद फूल वाले चचा से कहा, और चचा बड़े भावुक रहते थे, उनके शौक ऐसे थे अल्लाह जाने, उनसे कहा, वहीं पटेल खड़े थे, वहीं के मुंशी खड़े थे, वहीं बी आर अंबेडकर खड़े थे, हम जिस दिन भी सरनेम से, किसका सरनेम क्या है इसलिए हमें उसके बारे में क्या बोलना है, यह समाज इससे जिस दिन बाहर आ जाएगा आपको अपने असली हीरो पहचानने लगेंगे। उस मक्कार ने क्या कहा मैं वर्बेटम बताना चाहता हूं आपको, और पूछिएगा किसी।